Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम विंटर के सबसे सुंदर फ्लावरिंग प्लांट पिटूनिया के सॉइल मिक्स के बारे में बात करेंगे कि इसकी मिट्टी कैसे हम तैयार करते हैं, क्योंकि अगर हमारे जो है प्लांट के लिए मिट्टी अच्छी बनेगी तो प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। तो मैंने अपने प्लांट को जो है इस प्लास्टिक के सिक्स इंच के पाइप में लगाया है, जो कि हमारे घर में बिल्कुल वेस्ट पड़ा हुआ था। आपको पता ही है पिटूनिया के प्लांट को ज़्यादा गहरे पॉट की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इसकी रूट बहुत ही शैलो होती है, मतलब बहुत ही पतली पतली होती है। तो ज़्यादा गहराई वाले पॉट में जो है इसको लगाने का कोई फ़ायदा नहीं होता है और ये नहीं जाती है नीचे तक। तो इसके लिए जो है आप चौड़ाई वाला पॉट ले सकते हैं, आप 12 इंच चौड़ा और 6 इंच गहरा पॉट ले सकते हैं। आप चाहे तो बोनसाई पॉट भी इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने जो है इसी पाइप में अपने प्लांट को लगाया है और जब ये पाइप जो है पूरी तरीके से फूलों को कवर कर लेगा तो मैं आपके साथ शेयर भी ज़रूर करूँगी। तो अपने इस पाइप में मैंने जो है ड्रेनेज होल बना लिए हैं एक पेचकस की हेल्प से उसको गर्म करके। किसी भी प्लांट को लगाने के पहले आप ध्यान रखिएगा कि जिसमें भी आप प्लांट लगा रहे हैं उसमें आप ड्रेनेज होल ज़रूर बना लें ताकि एक्स्ट्रा पानी उसमें बिल्कुल भी ना रुके। तो अब जो मेरा टॉपिक है उसकी बात कर लेते हैं। पिटूनिया की मिट्टी बनाने के लिए मैंने तीन बराबर हिस्से में मिट्टी, वर्मी कंपोस्ट, कोकोपीट ले ली है। मिट्टी मेरी रेतीली है, अगर आपकी मिट्टी जो है रेतीली नहीं है तो आप जितनी मिट्टी उतनी रेत भी मिलाएं। उसके बाद मैंने जो है अपने उसमें दो मुट्ठी नीम खली मिलाई है और एक मुट्ठी सरसों की खली है, दो चम्मच सीवीड है और ये डेढ़ चम्मच ट्राइकोडर्मा है। और हाँ फ्रेंड्स, मैंने एक मुट्ठी बोन मील भी मिलाया है। इसको आपने बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स, मैं जो हूँ अपने प्लांट इस पाइप में लगाकर मिलती हूँ और कुछ और इम्पॉर्टेंट बातें आपके साथ शेयर करती हूँ जो कि आपको रिपोर्ट करते टाइम ध्यान रखनी है। फ्रेंड्स, जो petunia plant की सॉइल मिक्स बनाने के लिए एक बात जो ध्यान रखनी है कि मिट्टी आपको ऐसी बनानी है जो कि वेल ड्रेन्ड हो और साथ ही साथ अपने अंदर मॉइस्चर भी होल्ड करके रखे, क्योंकि petunia plant जो है हमारा बहुत ही सेंसिटिव होता है पानी के लिए। तो इसकी मिट्टी में बिल्कुल भी पानी ना रुके, इसकी मिट्टी आप ऐसी बनाएं। देखिए, ये काम करते करते मुझे शाम भी हो गई है। तो इसके बाद जो है आपको जो बात ध्यान करनी रखनी है रिपोर्ट करते टाइम कि प्लांट का रूट बॉल बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना हो, क्योंकि जो है इसकी रूट्स जैसे कि मैंने पहले भी बताया है बहुत ही पतली होती है, तो इससे आपका प्लांट मर भी सकता है। मेरे जो है दो प्लांट की रूट बॉल डिस्टर्ब हो गई हैं, पर फिर भी मैंने लगा दिए हैं। देखते हैं ये दोनों प्लांट सर्वाइव करते हैं या नहीं। नेक्स्ट जो आपको बात ध्यान रखनी है कि जब भी आप प्लांट को रिपोर्ट करें तो प्लांट के जो नीचे के पत्ते होते हैं वो आप ज़रूर हटा दें, जो कि मिट्टी को आपके टच करते रहते हैं, वो नहीं तो वो जो पत्ते हैं वो फंगस को बढ़ाएंगे, मतलब आपके प्लांट में फंगस का खतरा बढ़ जाएगा। बेहतर ये होगा कि आप अपने प्लांट को थोड़ा ऊपर करके लगाएं ताकि नीचे के पत्ते जो हैं उससे मिट्टी से टच ना हो और फंगस का खतरा ना रहे। और नेक्स्ट जो पॉइंट है, प्लांट लगाने के बाद आप उसमें अच्छे से वाटरिंग करें और उसके बाद नेक्स्ट पानी तभी दें जब प्लांट की मिट्टी सूख जाए। I hope मेरी वीडियो फ्रेंड्स आपको अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी है तो उसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Okay friends, thank you.